अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं unesco की जानिब से इंटर्नशिप प्रोग्राम आया। बेसिकली ये इंटर्नशिप प्रोग्राम कितनी देर का है, कैसे आप इसको अप्लाई कर सकते हैं और क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होगा, सारा कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो आपने इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना है। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। मैं इसी तरह की वीडियो वगैरह अपलोड करता रहता हूँ। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर अगर आप देखें, ये इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है unesco dot O R G. यहाँ पे मेरे पास ये इनका कैरियर्स का पोर्टल ओपन है। यहाँ पे अगर आप नीचे स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पे इंटर्नशिप प्रोग्राम आया। बेसिकली ये एक स्टूडेंट के लिए अपॉर्चुनिटी है, जो लोग मतलब unesco में जाके यहाँ पे इंटर्नशिप करना चाहते हैं, अपने एकेडमिक और टेक्निकल नॉलेज को इन्हेंस करना चाहते हैं, उनके लिए एक बड़ी बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है। अब ये इंटर्नशिप प्रोग्राम है। अब यहाँ पे लिखा हुआ है who can apply, तो you must be at least twenty year old यहाँ पे उन्होंने लिखा हुआ है अप्लाई करने के लिए। Then इसके बाद आपकी एकेडमिक क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो यहाँ पे उन्होंने लिखा हुआ है you are currently enrolled in any graduation program, यानी कि अगर आप मास्टर डिग्री कर रहे हो, पी एच डी कर रहे हो या इक्विवेलेंट कर रहे हो या सेकंड यूनिवर्सिटी डिग्री और हायर डिग्री कर रहे हो तो आप करंटली इनरोल्ड हो। तो यहाँ पे लैंग्वेजेस का अगर आप देखें तो उन्होंने लिखा हुआ है you should have an excellent command, यानी बोलने में और लिखने में जो है आप इंग्लिश या फ्रेंच आपको आनी चाहिए, यानी कि अच्छी कमांड आपकी इंग्लिश में हो। Then इसके बाद यहाँ पे कंप्यूटर स्किल उन्होंने लिखा है you must have excellent knowledge of computer, यानी कि आपको कम से कम ऑफिस वगैरह या इस तरह के सॉफ्टवेयर वगैरह जो है वो चलाने आने चाहिए, ठीक है। Then इसके बाद नीचे उन्होंने कम्युनिकेशन स्किल्स हैं, टीम प्लेयर वगैरह यहाँ पे आप लोग चेक कर सकते हैं। अब जो चीज़ें इंपॉर्टेंट है वो यहाँ पे ये है कि ये इंटर्नशिप की जो ड्यूरेशन है वो एक मंथ से लेके मैक्सिमम छः मंथ तक भी हो सकती है, डिपेंड करता है वहाँ पे। मिनिमम जो है इसकी ड्यूरेशन जो एक मंथ है और मैक्सिमम इसकी जो ड्यूरेशन है वो सिक्स मंथ है। Then इसके बाद यहाँ पे मेडिकल सर्टिफिकेट्स है, जो कि जब आपकी इंटर्नशिप शुरू होगी उससे पहले आपने दिखाने होंगे मेडिकल सर्टिफिकेट्स वगैरह। Then इसके बाद मेडिकल इंश्योरेंस है, जिसके अंदर मतलब आपको प्रूफ वगैरह हेल्थ इंश्योरेंस का दिखाना होगा, क्योंकि unesco जो है आपको सिर्फ तीन तीस हज़ार जो यू एस डी है वो कवरेज कर सकती है, मतलब वो भी अगेंस्ट किसी रिस्क के मुताबिक, यानी कि अगर आपकी डेथ होती है या इलनेस है या डिसेबिलिटी है ड्यूरिंग इंटर्नशिप तो उस दौरान, अदरवाइज़ वो कुछ भी यहाँ पे आपको पे नहीं करेंगे, यानी कि इस मेडिकल इंश्योरेंस में, ठीक है। Then इसके बाद ट्रैवल का उन्होंने लिखा हुआ है you must have arrange and finance your travel where you undertake your internship, कि मतलब आपने खुद अरेंज करना है ट्रैवल और फाइनेंस वगैरह के लिए, वीज़ा वगैरह के लिए भी सेम इसी तरह का प्रोसेस। Then यहाँ पे उन्होंने लिखा हुआ है सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स। अब यहाँ पे जो आप अपनी इंटर्नशिप को स्टार्ट करेंगे उससे पहले यहाँ पे प्रोवाइड करेंगे आप I D, certificates of enrolment, diploma वगैरह, यहाँ पे जो आप मतलब रिसेंटली ग्रेजुएट हुए हैं वो सारा कुछ। Then यहाँ पे लीव आपको मिलेगी टू पॉइंट फाइव डेज़ की पर मंथ के हिसाब से, ठीक है। डिपेंड करता है वन मंथ है या सिक्स मंथ तक लेके जाते हैं वो उन पर डिपेंड करता है। अब अप्लाई करने से पहले उन्होंने लिखा है have your motivation letter and resume ready before filling out the application form, मतलब कि आपका मोटिवेशन लेटर और रेज्यूमे भी यहाँ पे रिक्वायर्ड होगा।
ठीक है। Then यहाँ पे make sure your contact detail will be valid for the next six month, यानी कि जो आपने कॉन्टैक्ट डिटेल दी है वो आपकी वैलिड होनी चाहिए अगले छः मंथ से छः मंथ तक, यानी कि ठीक है छः मंथ के लिए। Then बाकी यहाँ पे आप चीज़ें चेक कर सकते हैं। अब आपने इसको अप्लाई कैसे करना है, तो यहाँ पे आप ऊपर आएँ तो यहाँ पे आपके पास बटन है अप्लाई now का। तो जैसे ही आप यहाँ पे अप्लाई now पे क्लिक करते हैं, सबसे पहले आपके पास ऑप्शन है पर्सनल इन्फॉर्मेशन का। Then दूसरे नंबर पे आपकी एजुकेशन है, then तीसरे नंबर पे आपकी लैंग्वेज एंड I T skills है, फिर work experience, detail of request, internship and preview, यानी कि आपने अपनी एप्लीकेशन को प्रीव्यू करना है तो आपकी जो है एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगी। सबसे पहले आपका जो यहाँ पे पर्सनल इन्फॉर्मेशन में first name, last name, gender आपका क्या है, डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे आप मेंशन करेंगे, नेशनैलिटी कौन सी है, एड्रेस यहाँ पे टाइप करोगे, postal code, city, phone number, email वगैरह। फिर then इसके बाद इन केस ऑफ एमरजेंसी आपके जो पर्सनल कॉन्टैक्ट है यानी कि फैमिली में, उनके बारे में आप यहाँ पे मेंशन करेंगे, उनका नेम, लास्ट नेम, फिर उनका सिटी वगैरह, उनका कॉन्टैक्ट नंबर। और यहाँ पे उन्होंने लिखा हुआ है are you the son, daughter, brother, sister, जो भी unesco के स्टाफ मेंबर या एम्प्लॉय कोई इस तरह का आपका है तो आपने बताना है, अगर नहीं है तो आप नो कर दोगे, या स्पाउस वगैरह unesco के स्टाफ मेंबर में है तो वो यहाँ पे आप मेंशन करेंगे येस या नो में। Then इसके बाद ये कैप्चा लिख के आपने इसको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इसको नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके पास ऑप्शन है एजुकेशन का। तो वो यहाँ पे आपसे पूछ रहे हैं कि मतलब जो आपकी करंट एजुकेशन है वहाँ पे इंटर्नशिप रिक्वायर्ड है, येस या नो आपने बता देना है। उसके बाद यहाँ पे अगर आप देखें तो यहाँ पे दूसरे नंबर पे ऑप्शन है when did you complete your secondary education, के आपकी जो सेकेंडरी एजुकेशन है आपने कब कंप्लीट की थी, फिर करंट एजुकेशन आपकी कौन सी है जो अभी कर रहे थे, इससे पहले वाली एजुकेशन ऊपर आप यहाँ पे बताएंगे कौन सा ईयर था। Then नीचे वाले पोर्शन में आपने बताना है कि जो मोस्ट रिसेंट डिग्री है जो भी कर रहे हो कौन सी है। Then इसके बाद वो डेट ऑफ ग्रेजुएशन क्या थी, then इसके बाद नेम ऑफ इंस्टीट्यूट क्या था, कब स्टार्ट किया था, सिटी टाउन कौन सा था। Then इसके बाद यहाँ पे आपके पास ऑप्शन है कंट्री कौन सा था, टाइटल डिग्री का क्या था, वो यहाँ से आप सेलेक्ट करेंगे। Then इसके बाद यहाँ पे आपने बताना है प्रीवियस एजुकेशन आपकी क्या थी, उसका जो आ, मतलब ग्रेजुएट कब हुए थे, कोई भी आपकी जो एजुकेशन थी। Then उसका name of institute, city town वगैरह, ईयर कौन सा था, कब ख़त्म हुई थी, तो वो यहाँ पे आपने लिख के then इसके बाद यहाँ पे आपने ऐड अनदर डिग्री अगर आपकी कोई है तो वो यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। नीचे यहाँ पे आपके पास अगर ऑप्शन है डॉक्यूमेंट, आर्टिकल, थीसिस वगैरह, अगर आप कोई डॉक्यूमेंट्स या आर्टिकल या थीसिस वगैरह है तो वो यहाँ पे आप मेंशन कर सकते हैं अगर आपने रिटर्न आर्टिकल वगैरह लिखा है। Then इसके बाद आपने इसको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही यहाँ पे आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो आपके पास थर्ड नंबर पे ऑप्शन है लैंग्वेज एंड I T skill. यहाँ पे आपने लैंग्वेज चूज़ कर लेनी है जो भी आप बोल सकते हैं। यहाँ पे रिटर्न लैंग्वेज आपको कौन सी आती है, इंग्लिश अगर आप ऊपर चूज़ करेंगे तो आपने बताना है कैसे आप बोल सकते हैं, लिख कैसे सकते हैं, वो यहाँ पे आपने बताना है। रीडिंग एबिलिटी, स्किल एबिलिटी, ठीक है। तो यहाँ पे जो भी आप लैंग्वेज चूज़ करेंगे उसके बारे में आप यहाँ पे बताएंगे। कॉम्प्रिहेंशन के बारे में यहाँ पे आप कैसी है आपकी, आप अनदर लैंग्वेज ऐड करना चाहते हैं जो भी फ्रेंच है या कोई भी अगर आपको लैंग्वेज आती है तो वो यहाँ पे आप ऐड कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे है नीचे सॉफ्टवेयर। सॉफ्टवेयर यहाँ पे आ, मतलब उन्होंने लिखा हुआ है कंप्यूटर रिलेटेड कोई भी सॉफ्टवेयर आपको आना चाहिए। अगर आपको ग्राफिक्स सॉफ्टवेयर आते हैं जैसे फोटोशॉप है, इलस्ट्रेटर वगैरह है, या वेब डिज़ाइनिंग के सॉफ्टवेयर हैं, या यहाँ पे प्रोग्रामिंग है, या आप डेटाबेस वगैरह ऑफिस बेस्ड सॉफ्टवेयर है, तो वो यहाँ पे आप मेंशन कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे उन्होंने लिखा है लेवल आपका कौन सा है, एक्सपर्ट हो, एडवांस्ड हो या क्या, तो वो यहाँ पे आपने मेंशन करके इसको जो है नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इसको नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे आपके पास जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो है वर्क एक्सपीरियंस का। अगर आपने किसी जगह पे काम किया हुआ है तो आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। ये इंपॉर्टेंट नहीं है because यहाँ पे ये इंटर्नशिप है, यहाँ पे वर्क एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड नहीं है, तो आप यहाँ पे इसको यहाँ पे नेक्स्ट पे भी क्लिक करेंगे तो ये आगे चला जाएगा। इसलिए यहाँ पे परेशान आपने नहीं होना कि आप अभी पढ़ रहे हो तो आपके पास वर्क एक्सपीरियंस नहीं है। अब यहाँ पे आपके पास ऑप्शन है select up to three location. यहाँ से आपने चूज़ करना है। unesco हेडक्वार्टर जो है वो पेरिस में है। आप basically Asia and Pacific choose करेंगे तो आपके पास ये पाकिस्तान के सिटीज़ वगैरह आ जाएंगे, जैसे कि इस्लामाबाद है क्योंकि यहाँ पे ऑफिस इनका है। Then इसके बाद यहाँ से अगर आप अनदर कंट्री में हैं, अरब स्टेट में हैं, then इसके बाद यहाँ पे उसको आप चूज़ करेंगे जैसे कि अमान, दोहा, इराक, इस तरह, तो आप यहाँ से चूज़ कर सकते हैं। Then इसके बाद यहाँ पे अगर आप अनदर कंट्री चूज़ करें, इसके अलावा यहाँ से आप इंडिया वगैरह यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं, न्यू दिल्ली, जो भी आप यहाँ से बीजिंग वगैरह में, बैंकॉक में, तो वो लोकेशंस आपने तीन चूज़ कर लेनी है। Then इसके बाद आपके पास ऑप्शन है फील्ड ऑफ स्पेशलाइजेशन, तो यहाँ से आपने फील्ड ऑफ स्पेशलाइजेशन चूज़ कर लेनी है, जो भी आप की फील्ड है जिसके रिलेटेड आप करना चाहते हैं, लाइक के कंप्यूटर साइंस, यहाँ से जो भी, तो इंजीनियरिंग की फील्ड है, फाइनेंस की फील्ड है, एजुकेशन। Then इसके बाद ड्यूरेशन, आप कितने मंथ की ड्यूरेशन, दो मंथ, तीन मंथ, चार मंथ, तो वो डिपेंड करता है। Then इसके बाद प्रेफर स्टार्टिंग डेट, यहाँ पे आप कब स्टार्ट करेंगे मंथ। Then इसके बाद आपके पास ऑप्शन है please state your motivation in applying, के मतलब आप क्यों इस इंटर्नशिप को लेके इतना मोटिवेट हैं, क्यों आप इसको अप्लाई करना चाहते हैं, आपने वो थोड़ी सी कहानियाँ यहाँ पे डालनी है। पाँच हज़ार करैक्टर्स की लिमिट है, आप जितना चाहे लिख सकते हैं। दो लाइनें तीन लाइनें ना लिखिएगा, थोड़ा सा एक कम से कम एक पैराग्राफ लाजमी होना चाहिए। तो यहाँ पे आपने लिखने के बाद यहाँ पे आपने इसको प्रीव्यू एप्लीकेशन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप प्रीव्यू एप्लीकेशन पे क्लिक करेंगे, अब बेसिकली यहाँ पे ये सारा कुछ जो है वो फेक है, मैंने एक डमी सी प्रोफाइल क्रिएट की है। इसके अंदर जैसे ही आप प्रीव्यू एप्लीकेशन पे क्लिक करेंगे आपकी सारी डिटेल यहाँ पे आ जाएगी, जिसके अंदर date of graduation, nationality, even के आपका मतलब ईमेल वगैरह, नंबर वगैरह, ये सब कुछ फेक है यहाँ पे, तो ये आप चेक कर सकते हैं। ये मैंने सिर्फ आपको बताने के लिए किया था कि आप कैसे इसको अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे इस तरह से कुछ आपके पास डिटेल आ जाएगी। Then इसके बाद आपके पास ये बटन होगा सबमिट का, तो आपने यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना है। तो इस तरह से जो है आपकी एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगी। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगे तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। शुक्रिया।